हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे unit number two limit means लक्ष्य के अंदर एक नई फार्मूला के बेस पे हम एग्जांपल देखेंगे। अभी देखो ये रेड पेन से मैंने ये फार्मूला लिखी है, limit n tends to infinity one plus one by n raise to n. ऐसा कहीं पे भी आया एग्जाम्पल में ऐसी टर्म तो हम उनकी जगह पे आंसर क्या लिख सकते हैं, ई लिख सकते हैं, राइट। सो ये एग्जाम्पल बहुत ईजी है। यहाँ पे लिमिट देखना कौन सी है, एन टेंस टू इन्फिनिटी। अभी एन के टर्म में ही आता है एग्जाम्पल, ऐसा नहीं है, एग्जाम्पल में एन की जगह पे एक्स भी आ सकता है। देखो यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर वन है, क्या लिखा है, x tends to infinity. So कोई इश्यू नहीं है, एन की जगह पे एक्स आ जाए तब भी, ओके। सो ये मेन देखना है, एन टेंस टू इन्फिनिटी है। देखो यहाँ पे क्या है, one plus one by n. So यहाँ पे वन बाय एन है और पावर में क्या है, एन है। मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जो हो जो होता है मतलब उनका रेसिप्रोकल जो है रिवर्स वो यहाँ पे होगा पावर में। चलो तो इनके बेस पे हम एग्जांपल देखते हैं। ये एग्जांपल नंबर वन है, limit x tends to infinity क्या है, one plus three by x raise to x નું લક્ષ શોધો, मतलब इवेल्युएट करो लक्ष्य। सो जो एग्जांपल दिया है वो मैंने सेम लिख दिया, इक्वल टू यहाँ पे लिमिट जो भी है वो भी लिमिट भी लिख दी। देखो यहाँ पे ये जो ब्रैकेट है वो ब्रैकेट भी मैंने सेम लिख दिया। देखो अब हमें ये पता चलता है कि ये जो हमारा एग्जाम्पल है वो ये फॉर्मूला के बेस पे है, लेकिन देखो यहाँ पे क्या है, वन बाई एन है, तो यहाँ पे पावर में क्या है, उनका उल्टा है, रेसिप्रोकल। सो यहाँ पे हमें पास क्या है, थ्री बाई एक्स है, ओके। यहाँ पे क्या है, थ्री बाई एक्स। सो हमारे पास ये पावर में क्या होना चाहिए, पावर में एक्चुअली हमें दिया क्या है, एक्स होना, एक्स दिया हुआ है, हमें चाहिए क्या, x by three, okay, x by three चाहिए हमें, तब जाके हम ये ई लिख सकते हैं, सिंपल सी बात है। सो ये थ्री बाई एक्स है तो उनकी जगह पर हमें उनका उल्टा रेसिप्रोकल क्या होता है, ये एक्स बाई थ्री, तो वो हमें पावर में लाना है। तो क्या करेंगे, ये एक्स तो है वो मैंने लिख दिया है, देखो एज it is. अब क्या किया, हमें चाहिए क्या, x by three, so denominator में थ्री चाहिए। सो क्या किया, ये थ्री से डिवाइड किया और ये थ्री से क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। देखो ये एक्स था, सो थ्री से डिवाइड किया और थ्री से क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि हमें लाना क्या था, एक्स बाई थ्री, इसीलिए। सो ये हो गया टर्म। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, जो हमारा रिक्वायरमेंट जो है ना वो उनको अलग कर देंगे। तो देखो ये लिमिट लिखी है, बाद में ये स्क्वायर ब्रैकेट लिखा है, क्योंकि उसके अंदर एक ब्रैकेट और लिखना है इसीलिए। तो ये one plus three by x तो लिखा है, लेकिन ये थ्री बाई एक्स है तो उसके पावर में हमें उनका रेसिप्रोकल चाहिए, तो ये x by three into three है ना, उसमें से ये एक्स बाई थ्री को निकाल दो और यहाँ पे लिख दो। देखो मतलब ये दोनों पावर है ना, x by three and three, दोनों को हम अलग कर देते हैं। सो एक्स बाई थ्री को यहाँ पे लिखा है और थ्री को यहाँ पे लिखा है, दोनों का पावर है तो दोनों में दोनों का मल्टीप्लिकेशन ही होता है, तो वो सेम ही हो जाता है, कोई प्रॉब्लम है नहीं। ओके, मतलब हमने क्या किया, यहाँ पे थ्री बाई एक्स है तो उनका रेसिप्रोकल एक्स बाई थ्री वो हमें लाना था तो वो हम लेके आ गए। अब क्या करते हैं, ये लिमिट को ये ब्रैकेट के अंदर ले लो, फंक्शन के हमें लिमिट लेनी है इसीलिए फंक्शन को आगे हम लिमिट लिख देते हैं। सो देखो ये ब्रैकेट के अंदर ये लिमिट चली गई, तो ये लिमिट लिखी है, ये पूरा लिख दिया, और ब्रैकेट के पावर में क्या आएगा, ये थ्री, ये। ओके, सो अब ब्रैकेट देखो, ये ये थ्री मत देखो, अब ये स्क्वायर ब्रैकेट देखो और ये हमारे फॉर्मूला देखो, x tends to infinity, n tends to infinity, one plus three by x, यहाँ पे भी one plus one by n, उनका रेसिप्रोकल एन है तो ये थ्री बाई एक्स का रेसिप्रोकल भी क्या है, एक्स बाई थ्री, उनका उल्टा है ही पावर में, तो सब कुछ सही है। तो ये जो ब्रैकेट है उनकी जगह पर हम क्या रख सकते हैं, ये पूरा ब्रैकेट की जगह पर हम आंसर लिख सकते हैं ई। सो ये पूरा ब्रैकेट की जगह पर हमने आंसर लिखा ई, लेकिन ये पावर जो बाकी रहा ना थ्री, तो ये पावर में लिख दिया ई के पावर में थ्री। सो ये ब्रैकेट क्या हो जाएगा हमारा ई और ये पावर हमारा three. So e raise to three हमारा आंसर आ गया। बहुत ईजी है ये फॉर्मूला जो है वो एग्जाम में भी आती है, एमसीक्यू में, ऐसे एग्जाम्पल तीन मार्क्स में आते हैं। अब इनके ही बेस पे और एक फॉर्मूला लिखी है, देखो ये यहाँ पे लिखी है नीचे, देखो यहाँ पे इन्फिनिटी है तो यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, जीरो, रिवर्स है, एक याद रखो दूसरा याद रह जाएगा। यहाँ पे इन्फिनिटी है, यहाँ पे क्या है, जीरो है। ये वन प्लस तो दोनों सेम ही है। यहाँ पे देखो वन बाई एन है तो यहाँ पे क्या है, उनका उल्टा एन है, और ये पावर एन है तो उनका रेसिप्रोकल पावर क्या है, वन बाई एन। बहुत इजी है ये फॉर्मूला, एक याद रखो, ये वाली दूसरी ऑटोमेटिक याद आ जाएगी आपको। सो ये इन्फिनिटी जगह पे जीरो लिख दिया, ये वन बाई एन की जगह पे एन है और ये पावर में एन है उनकी जगह पे वन बाई एन। सो ऐसी सिचुएशन आती है, ऐसा कोई आता है तब भी आंसर हमारा क्या रहेगा, ई रहेगा। तो देखो ऐसे भी एग्जाम्पल आते हैं, लिखा है देखो evaluate limit x tends to zero one plus five x by seven raise to two by x.
सो जो एग्जांपल दिया है वो सेम लिख दिया इक्वल टू। अब हमें करना क्या है, देखो ये लिमिट भी एज इट इज़, ये ब्रैकेट भी एज इट इज़ लिख दिया। हमें जो भी करना है मॉडिफिकेशन वो है पावर में करना है। अब हमें पावर कौन सा चाहिए वो देखो, यहाँ पे क्या है फाइव एक्स बाई सेवन है, तो उनका उल्टा मतलब ये एन है, उनका पावर में ये उनका रेसिप्रोकल आता है, तो ये फाइव एक्स बाई सेवन है, तो यहाँ पे पावर में भी क्या चाहिए, उनका रिवर्स चाहिए, मतलब सेवन बाई फाइव एक्स चाहिए हमें। समझ में आ रहा है? सो ये फाइव एक्स बाई सेवन है, उनका रेसिप्रोकल क्या होता है सेवन बाई फाइव एक्स, उनका उल्टा कर देते हैं। तो ये हमें पावर में लाना है। तो देखो ये एज इट इज़ लिखा था, ये टू बाई एक्स है वो भी लिखा मैंने, टू बाई एक्स जैसा था वैसा लिख दिया। अब हमें सेवन बाई फाइव एक्स चाहिए, तो ऊपर न्यूमरेटर में सेवन चाहिए, तो क्या किया देखो सेवन से मल्टीप्लाई किया और सेवन से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अब ये फाइव चाहिए डिनोमिनेटर में, तो ये भी किया, फाइव से मल्टीप्लाई किया, फाइव से डिवाइड कर दिया। अब फाइव भी आ गया, सेवन भी आ गया, अभी एक्स डिनोमिनेटर में, तो एक्स तो ऑलरेडी है ही, देखो ये तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें क्या करना है, ये लिमिट एज इट इज़ लिखी, ये जो ब्रैकेट है उनको स्क्वायर ब्रैकेट में लिख दिया, और ये जो पावर है उनको दो पार्ट में डिवाइड कर देना है, हमें पार्टीशन करनी है, राइट। जो हमें चाहिए सेवन बाई फाइव एक्स उनको यहाँ पे लिख दिया, बाकी का जो बचा वो यहाँ पे लिख दो। तो देखो सेवन बाई फाइव एक्स चाहिए तो एक सेवन यहाँ से ले लिया, ये सेवन, ये सेवन न्यूमरेटर में से ले लिया हमने, आ, ये एक्स ले लिया और ये डिनोमिनेटर में फाइव ले लिया। बाकी क्या रहा न्यूमरेटर में देखो फाइव इंटू टू तो टेन होगा, डिवाइड बाई ये क्या रहा डिनोमिनेटर में सेवन, तो सेवन बाई फाइव एक्स को यहाँ पे लिख दिया, तो बाकी क्या बचा टेन बाई सेवन, तो टेन बाई सेवन को यहाँ पे पावर में लिख दिया। सो ये दोनों पावर ही है, तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन होता है तो इतना ही हो जाएगा। तो जो हमें चाहिए था उनका रेसिप्रोकल, मतलब ये फाइव एक्स बाई सेवन का उल्टा चाहिए, तो वो हमने यहाँ पे लिख दिया और बाकी जो बचा वो यहाँ पे, तो हो गया। अब एग्जाम्पल इजी हो गया, ये लिमिट को अंदर ब्रैकेट के अंदर ले लो तो ये पूरा ब्रैकेट हो गया, लिमिट अंदर दे दी, ये पूरा लिख दिया, और ये स्क्वायर ब्रैकेट के ऊपर ये पावर कितना रहेगा टेन बाई सेवन। अब ये देखो ये ब्रैकेट और ये हमारी फॉर्मूला देखो दोनों सेम ही है, यहाँ पे एन टेंस टू जीरो है, यहाँ पे क्या है x tends to zero, one plus तो वन प्लस एन है, तो एन की जगह पर हमें क्या दिया हुआ है फाइव एक्स बाई सेवन, तो पावर में क्या होना चाहिए एन का उल्टा मतलब वन बाई एन, तो यहाँ पे फाइव एक्स बाई सेवन का जो रेसिप्रोकल क्या है सेवन बाई फाइव एक्स है वो ऑलरेडी, हमने मॉडिफाई करके हम लाए हैं वो। सो ये जो ब्रैकेट है उसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, आंसर ई, तो ई लिख दिया। और ये पावर में क्या है वो तो लिखना ही होगा, e raise to ten by seven. So इस टाइप के एग्जाम्पल तीन मार्क में मोस्टली आते हैं और ये जो फॉर्मूला है वो एमसीक्यू में एक मार्क में आती है। सो ये अच्छी तरह से करना है आपको। और नेक्स्ट वीडियो में हम यही फॉर्मूला के बेस पे जो ट्यूटोरियल में एग्जाम्पल है अनसॉल्व वो हम देखेंगे।